बाइयो मैं द्रमपालमलिक जीन्द से हूँ आज के मारा विडियो का विश्य गामबवा यह गामबवा जो है डिस्तिक करनाल के अंदर है इसकी तसील असंद है और जोर यह करनाल से 25 किलोमेटर दूर है यह मान गोत के जाटों का गाउं है यह बड़ा एतियासिक गाउं है औ और हर्याना के सबसे पुराने गाउं में से एक है और सबसे बड़े गाउं में से एक है इसमें मान गोत्तर के जाट बस्ते हैं संठारा सुस्ताउन के अंदर इस गाउं के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाप विद्रो किया था उन्होंने जमीन का मालिया देने से इंकार ठारास तौश्ताउन का जो विद्रो था उसके दो मुक्खे कारड़े इक तो सैनिक نے विद्रो किया सबसे पहले अंवाला में फिर सारा रियाना में आसी सार पानी पत्षितिंग स norm जग नाल हर जग विद्रो किया वो सैनिक जो वो तो किसानों के बेटे थे और दूसरे किसा जोने जोनी वो बनाये थे जिनके अंदर सुवर और गाये का मीट का जोनी वो गरीश था जिससे वो और वो मुह से काटने पड़ते थे इंदू गाये को पुईतर मानते हैं और कुरान के अंदर सुवर का मास खाने की मनाई है इसलिए इससे इंदू और मुस्लमान दोनों सैन किसान के नाराज हो गए और सेनिकों ने विद्डो कर दिया 10 महीत ठारा स्थाउं को एंबाला की छावनी के इंदर किसानों से जो ने वो टैक्स बहुत जादा लिया जाता था जमीन का मालिया जैसे हमने हर गाउं के इंदर शुनया है कि पहले गाउं की परस्ट के अंदर जिसका मार नहीं पूगता था उसको परस में बुला के कान पकडा करके उसको किसान की पीठ के उपर डले रख दिये जाते थे बहुत से गाउं जो किसान जोनी गाउं को छोड़ कर बाग जाते थे क्योंगी मालिया नहीं पूगता था उसका एक कारण था जितना भी पैदा होता था उसका टू थरड़ 66% जोनी वो नाज जोनी सरकार ले जाती थी जैसे किसी खेट के अंदर जोनी 9 मन नाज पैदा हुआ तो 6 मन जोनी वो सरकार सीन लेती थी और 3 मन में किसांग गुजारा करता था इस करनाल परगना जोनी वो एक छोटे परगनों में से एक था बहुत बड़ा परगना नहीं था उस करनाल परगने के अंदर 136 तो रेवनू डिपार्टमेंट के करमचारी थे और केवल 22 पुलिस डिपार्टमेंट के करमचारी थे लैवनू डिपार्टमेंट के करम्चार्इट को जोनी वह गोडे दिये जाते थे आपने अरियाना के इंदर या काहुत सुनी होगी कि फर गया गोडे वागा और अग़िया गोडिग्वा सब्सक्राद के आपक अगर्डरमीन रिव्दीपार्टमेंट की जोनी वह चूसना चाहते थे ताकि उनको शिरफ अरियाना में कावत है कि बूखा क्या बूखे से पूछा जाए कि दोड़ दो च्यार कितने होते तो वो कहेगा च्यार रोटी किसान लोग केवल अपने रोटी तक की सोचें वो विद्रो की ना सोचें इसलिए किसानों के उपर पूरा रगड़ा लगया आजाता था इसलिए किसानों ने भी उत्रो कर दिया और उसका किसान सारे अरियाना के किसानों ने विद्रो किया था और उसका कारण था बहुत जादा मालिया लेना आज जोनी किसान आज जमीन छोड़ के नहीं बाग था जमीन से भी मिठी लगते उसमें क्यों छोड़ के बाग जाता था आज भी बहुत से जोनी गाउं के अंदर बेचिरा खेड़े हैं वो उनी लोगों के हैं जिन से जमीन का मालिया नहीं बर्या जाता था और वो गाउं को छोड़ कर सले जाते थे लेकिन आज हम आते इसी वीद्रों के अंदर गाउं बलाड़े किसानों ने जोनी मालिया देने से जमीन का टेक्स देने से इनकार कर दीया था जब रेवन्य विबा के करमचारी मालिया लेने के लिए गए तो उन्होंने उनको बगा दिया था रेवनु करमचार डिपार्टमेंट की इतनी वेल्यू थी कि आज भी जोने गाउं के अंदर नेरी पटवारी के बजाए कल्टरी पटवारी की जोने वो जादा इज़त है और वो बड़ी मरोड के साथ अपने स्कूटर मोट साइकल या कार के फिचे रेवनु डिपार्टमें और या करनाल प्रगने का जो कुलेटर तो फहन जाम इसका नाम लीबास ता उसने जो हैनी बल्हा गाउं के जब किसानों ने करमचारियों Cheese देवाए आर्मी की साहताली और आर्मी का कैप्टन था कैप्टन फ्यूज वह फस्ट पंजाब कैवल्री को लेकर गुड़स्वार सेना को लेकर जोनी गाउंबला के अंदर 14 मही ठारा सस्तावन को पहुंचा गाउंबला जोनी उसके चार गेट थे चारों तरच जोनी कच्ची दिवार और चार गेट जोनी मुख्य दर्वाजे थे दर्वाजियों के अंदर पक्का पके मकान थे गाउंगे बार जोनी वह गाउं के बिटोडे थे खुरियां थी कूप तूडी के कूप लगे हुए थे और यह जो कपास की बचन्टी बग्यारा होती हैं इनके मरीडे लगे बड़े बड़े लकड जोनी वो डाल दिये ताकि शाय ना प्रवेश ना करे जोनी गाउं के अंदर च्यार गेट थे एक मुनक गाउं की तरफ था जिसका नाम मुनक गेट था उसको ओली गेट भी कहते दे क्यों थी गाउं के इस तरफ बनाई जाती थी दूसरा जो हनी वो प जो कैपटन हुज था वो मुनक गाउं की तरफ से आयई था उसने जोनी जात्ते ही गाउंवालां कर आमाल भरो मुनादी करवाई गाउं वाल आधि करने वाला था तुरे बजाने वाला था उसको कतल करदिया गाउं के 9 श्रुछ लड़के ज़ो बो लाच्छी गंडा से लेके त्यार थे जिन में सो के पास मैच बॉक्स था और जो नहीं टीन चार गोड़े गाहिल होगे कैप्टन उजने मुनक गेट से गाहों के अंदर परिवेश करने की जोची गाहों वाला ने मैच बॉक्स होते हैं देशी कट्टे उनसे और उसके अंदर वो दोसी बंदुखें लोए कि चुकडों की गोलियां परी जाती थी वह चला दी जिसमें कई सैनिक गाहिल हो गए एक मुनादी करने वाला तूरी बजाने वाला था हो मारे गया तीन-च्यार गोडे मारे गए यह अंग्रेज लिखते हैं जबकि जीतने वाला इतियास अपने ही साथ से लिखवाता है फिर जो हैनी उसने मच गेट के उपर अटेक किया वहां भी उसकी जोनी वो चारा नहीं चल दी उसने गाहों में प्रवेश करने की सोची गाहों वाला ने फिर गोलियां चला दी उसमें दो जोनी वो नेटिव एन नेटिव ओफिशल जिनको जो जे सियो कहते थे जुनियर कमिशन्ड ओफिशल और जोनी तीन सैनिक मारे गए बहुत से वोडेल गाहिल हो गए ऐसा जो ले उसने अंग्रेजों की सैना ने जोनी वो पीछे अठ गई और ये गाहों में देयात के अंदर चारों पुरी तरश अभ जैसे जंगले में आग फैलती ऐसे अफवा फैल गई के बला गाओं के अंदर अंग्रेजों की सेनों के अरा दिया गया है कैप्टन हूज ने जोनी गाओं के बार एक सम्तलज़ एक गाओं के एक तरफ जोनी वो नदी थी जिसको पुरानी नदी कहते हैं जो सेरसा फिरोसा तुकलक ने बनवाई थी जो वाया बला आती थी जिसको आजगल वेस्टन यमना करनाल करते हैं वो एक तरफ वो नहर थी एक तरफ जंगल था उसने समझा करांती कारी जंगल की तरफ से आ जाएंगे इसलिए उसने खुल एमदान के अंदर जंगल से अटकर गाउं से अटकर थोड़ा दूर रात को डेरा डाल दिया और उसने जोनी करनाल सुचना बेज़ दी लीबास के पास के तुरंट दो तोप बेज़ी जाएं और सेना बेज़ी जाएं गाउं जोनी वो काबू से बार हो गया है उधर गाउंग वालों में भी आस पास के गवांड़ों में सुचना बेज़ दी इस से जोनी गाउ मुनक, गाउ जल्माना और गाउ असंद ये टीनों जो थे वो रांगडों के गाउं थे रांगडों के लगबग जोनी वो तीन जाग लड़के भी रात को ही गाउं के अंदर पहुँच गए और उदर से जोनी जो पती इसका नबाब था करनाल का नबाब था मंदल जो पाकिस्तान का पहला परदान मंदली बन्या लिया कतली खान उसका दादा था है मंदली खान उसने और एक पतियाला के राजा ने एक तोफ पतियाला के राजा की थी उसकी गुड़सवार सैना थी और एक तोफ करनाल के नबाब अली एमन मंडल की थी और जोने उन्होंने बहुत से सैनिक वो बेज दिये पहली गचना सोधा दुलाई की थी, ये गचना पंदा दुलाई की थी, रांगड़ों के लड़कियों ने सुबह आठ बजे ही कैप्टन हुज की सैना के उपर आकर मन कर दिया, कैप्टन हुज की आरोने वाली थी, वो पीछे अट गया, वो पीछे अट तारा, लेकिन तभी क परिनाल के नबाब की और जो हैंई माराजा पत्याला की सेना मा पहुंच दी दो तोपों के साथ इस से जो हैंई बेंकर लडाई हुई जूसे अंग्रेजों का भी नुक्षान हुआ लेकिन अंग्रेज ये लिखते हैं कि हमारा तो कम नुक्षान हुआ और लेटिनेंट ने जो उनके उपराखकरने कया जो नीर के किनारे का नीर की प्टडिी का साहा लेके टेक टेक करते थे वो जो बागपड़े और उनके सटरसी आदमी मारे उसके बाrets क्केप्टन यूज ने अब मैं आपको ये बता देता हूँ ये कैक्टन जो नी करनाल का नबाब कौन था जिसने जो हैनी अंग्रेजों की साहिता की थी ये जो नी कर ये लिया कतली खान के जो भुजरग थे वो सबसे पहले उनका परिवारादा परिवार रहता था समाणा में समाणा जोनी महराजा पतियाला के नीचे आता था पतियाला रियासत में दो वो थे जाट और जागिरदार थे वो वहाँ से बंदा बेरागी के समय में जब उथल पुथल चल रही थी पंजाव के अंदर वो थाने सर के पास आ गए और वो मिर्जापूर थाने सर पेवा के बीज में उस तेम उसको जोनी मुर्थजापूर कहते थे आजकर मिर्जापूर कहते हैं एक किला था वारायने लग गए लेकिन उसके बाद जोनी वो साल मुझफर डिस्टिक के अंदर चले गए वहाँ वो पठान बन गए और यहीं इसके पड़दादा सरदादा ने जो लियाकतली खान था उसका नाम था सेरूदिन उसको 1789 के अंदर फर्खंदा खान ने जोनी वो एक जागिर दी थी और जोनी उसके उपर जो उस्ट में दिल्ली का रादा सालम था वो कहने कहने का बादिशा था उसकी ताकत कुछ नी थी इंडोस्तान में कावत पर सीद है सालम दिल्ली से पालम पालम जोनी वो आवाई अड़ावी है और जोनी पालम एक गाउँ होता था उस्ट में के उसकी कोई चोदर ने थी सालम की और उसका वजीर था नजीब डोला नजीब डोला के सनंद के उपर अस्ताकसर है उस से सेरुदीन को मुजफर जिले के अंदर सन 1789 के अंदर एक जागीर मिली थी सेरुदीन की 1789 के अंदर मिर्टू हो गई उसके बाद जोनी उशम तक दिली के अंदर मराथा आ चुके थे मराथा दोल्जराव सिंडिया ने सेरुदीन के लड़कों को देन की बजाए सेरुदीन के भाई मौम दी खान को जोनी वो नभाब बना दिया और वा जागीर 1789 के अंदर उसको दे दी फिर ठारा सो तीन के अंदर हंग्रेज आ जाते हैं दिली के लोर्ड लेक मराथों करा कर लोर्ड लेक ने जोनी अरियाना के अंदर अनेक रियास्तें कायम की थी जैसे जदर की रियास्त, फरुक नगर, पतोदी, दुजाना, लुआरू और जो पहले आलरेडी रियास्तें थी जैसे बल्लब गड़ और जींदकी इनकी रियास्तों को छेड़ानी उसमें जो हैनी उसमें जोनी लाडव करना जो था वो लाडवा के राजे के नीचे आता और लाडवा का राजा जो था वो गुर्दीच सिंग था उसने मराठों का साथ दिया था इसलिए अंग्रेजों ने जब ठारा सो पांच के अंदर दिली का रेजेंट ओक्टर लोनी था और उसने करनल बरन को बेजा उसने जोने लाडवा और करनल के ऊपर अटेक किया सिंग को लाडवा तो दे दिया लेकिन करनल चीन लिया और इस करनल को चीन कर मौमदी खान को दे दिया इस परकार अंग्रेजों ने करनल की जो जियासत बनाई थी और मौमदी खान जो इसका पड़दादा था लियाट अली खान का वो करनल का नबाब बन गया उसके बाद जब ठारास ताउन का गदरा आता है ठारास ताउन के अंदर ऐमन दली खान जोनी वो करनाल का नबाब था इसी निबला के रंगडों के खिलाप और जाटों के खिलाप जोनी वो सेना बेजी थी और ये लिया कतली का दादा था ऐमन दली खान के तीन बेटे थे उसका बड़ा बेटा तो था अजमत अली खान जो उसकी राणी से पैदा हुआ था और उसकी एक रखेल भी थी जिसका नाम था लाली बेगम इस लाली बेगम से भी दो बेटे थे एक रुस्तम अली खान जो ठारा सो त्रेसट में पैदा हुआ और दूसरा था उमर्दराजरली खान जो ठारा सो पैंसेट के अंदर पैदा हुआ ठारा सो सचिसट के अंदर ऐमН अली खान की म Хотु ऑगई और उसकी म Хотू के बादे के बाद जो है नी लेकिन अग्रेजों ने नए कानुन भूए व जो लाली बेगम थी उसने ठारा सौ बह्तर के अंदर जो हैंई वह चीफ कोर्ट के अंग्रेजों चीफ कोर्ट के अंदर अपना राईजीनी सालेइने के लिए मुकथमा कर दिया और जो हैंई अग्रेजों ने इसके अंदर मुसल्मान कानून की विसायता ली उन्होंने एमन अली काजी एमन अली सेयद था जो तरावडी का उस सो भी पूछा लेकिन अंग्रेजों ने कहा हमारे देश का ये कानून है कि जायदाद के अंदर सभी बेटों का पराबर का हक होता है हमने जो जायदा थारा सो छै में या थारा सो ठाउन में जिस भी नवाब गुद्धी है उसमें उसकी हर सारी उलाद का इससा होगा इसलिए जो नी लाली बेगम मुकर्मा जीत गई और थारा सो चुरासी के अंदर लाली बेगम और रुसके बेटे रूस्तम लिखान और उमर दराल लिखान को भी राज्य की रियासत में इसा मिल गया और यह जो एनि रूस्तम लिखान ही लियाकत लिखान का पिता था थारा सो किय नवें के इंदर रंग्रेजों न अजमत लिखान को जो नबाबा दुर्की उपादी देदी और रुस्तम अली खान को जो नी ओन रेडी मजी स्टेट बना दिया इसी रुस्तम अली खान का बेटा जो था वो लियाकत अली खान था मैं आपको ये भी बता दू लिया कि तली खान जोनी वो आदा रंगड था जब की रंगड लोग उसका फोटो लगाते हैं और वो ये कहते हैं कि हमारा रंगड बाई था ये सकी बात है कि उसका नानका जोनी वो गाउं जोनी जुन्डला का बानजा था जुन्डला जोनी वो बहुत बड़ा गाउं था जुन्डला सही चुआनका गाउं के गुत के जोनी राजपूतों के रांगड़ों के सभी खेड़े निकले हैं लेकिन वो जुन्डला का और मैं यह और बता दूँँ के बारत को 1947 में आज़ादी मिली लेकिन आज़ादी नहीं थी उस टेम घोर एंग्रेज राज करते थे वह अपने जो उनके चाहेते थे काल एंग्रेज उनको घद्दी सौंथ कर गए थे यह ट्रांसफर ट्रांसफर को पावर था पावर को गोर इंग्रेजों से काव एंग्रेजों के मिली थी जिन आद इंग्लική थी बे Clahon zuv आज को आज़नों को गतर रहे हैं आब आतें वापिस बालागा उंके तर बालागा और 15 जुलाह को जो निहां लड़ाई हुई और रांगडों के लड़के मारे गए उसके बाद गाओं पर टैक किया गाओं के चारों तरफ हाग लगा दी गई कूप बिटोडे और जोनी मरीडे सब ठूक दिये गए उसके बाद पक्के कर जो थे उनमें आग बहुत कम लगी कुल मिलाकर जोनी गाओं बलाके सो के लगबग नो सो लड़के जो थे वो लड़ाई में गाओं बलाके थे और जिसके अंदर सो के लगबग मारे गए और जो बार मदान में खुले मदान में लड़ रहे थे उपागते हुए रांगडों के लड़के भी मारे गए अनेक लोगे में अकुल मिला कर जोनी उसके अंदर तोफ काना था आर्टिलरी थी, कैवलरी थी और इन्फेंटरी थी थल सैना और गुड़ स्वार सैना और तोफ काना तीनों सामिल थे गाउंबवा की हारोईपन और गाउंगे चैर लंबरदारों को और बहुत से जोनी भुजरक आदमियों को जो की ने उनको गिरिफतार कर लिया गया गाउंगे अंदर अजारों मौनानाज गी और गुड़ जोनी उसको लूट लिया गया गाउं को कुल पैंसट सो ली बास लिखता है कि केउल पैंसट सो रुपे मारिया लेना था और मुझे यह नहीं समझ में आ रहा हम जाटों के हर गाउं को स्वीदा देते थे हम समझते थे दे आर दा पीलर ओफ दा स्टेट वो तो सतंब है गाउं बला मुझे यह नहीं समझ में आ रहा बला गाउं ने विद्रो कैसे कर दिया जोनि ली बास ने और कर्टन उजने किया एकजार रुपे जुर्माना और रुपे सट रुपे मालका पका दे जो इस सारे मालको अनाज को गी को और गुड को जब्ट करके गरुंडा के तैसिल्दार को दे दिया गया आपको छोड़ दिया जाएगा उसके बार जोनि मैं यह और सपस कर दो यह करनाल का हिलाका जोनि इसमें जोनि जो अंग्रेजों का अंबाला का जो जनरल था चाऊनि का सबसे बटा उफिसर था वो था जनरल बर्गेडियर एंसन बर्गेडियर एंसन इंसन सत्रा मईको सैना लेके चलिया था और करनाल के पास रांगडोंने जाटों ने और जो सेना से बगड़े और सेनिक थे उन्हों ने उसको गेर लिया और उसको युद दुआ और वो लड़ाई के अंदर मारा लिया ऐसा जो नी ताजुदीन इस्टोरियन लेखता है इतियास कर ताजुदीन वो पंजाब का रहने वाला था लेकिन अंग्रेजों ने इस गटना को छुपाया और उन्हों ने कया कि 27 में 27 को एंसन की मिर्टू जो है नी बर्गेडी एंस की मिर्टू एजा से हुई है और उसका कोई जोनी मिल्ट्री का समान नी दिया गया ने टोफंक इसलामी दी गई आनन थानन में उसको दफना दिया गया जब अंग्रे गया था ये बड़ा करमतिकारी लाका था इस लड़ाई के अंदर सबसे नोट करने वाली बात ये है कि रांगडों इंदों और मुसल्मानों का इससे बड़ा बाई चाहा मिल नहीं सकता कि गाउं बवा के जाटों जाटों गाउं था टैक उता है मूनक जलमाना और असंद क दो है रांगडों के लड़के जन्य अथियार लेकि पहुंच जाते हों और जी जान से लड़ाई लड़ते हैं ठारा स्तान के इंदर नहें तो एक ही मस्चिद के उपर आकरमन किया और नहीं एक मंदर के उपर आकरमन किया इतना बड़ी आवाई चाह था अब आता है 1927 के लख्मी चनने लिख्या है कि दुनिया में दो दीन हैं दो दहम हैं दोनों में लगी है बाजी वही अलफ में वही कके में वही जी मर में वही शक्के में वही मंदिर में वही मक्के में दोनों का दफन जमीन है क्या पंड़त क्या हाजी दुनिया में दो दीन हैं दोनों में हीम कहो कुछ भी कहो इसलिए दोनों को में बड़े प्यार से रहती थी लेकिन मुहमद अली जीना और जो आरलाल नैरू ने उस्त में जो निक पार्टिशन ओफ इंडिया उनिस उस्ताओं तालिस के अंदर पंजाब के कागजों में तो दस लाख लो लोग दिखाते हैं 21 लोग जोनी वो मुख्यों से मार देतें अंग्रेजों को लेकिन अंपड़ता थी और नेताओं का जो हनी वह जो देता अंग्रेजों के पिठ्थू थे उनिको सता मिल गई और आम जनता जोनी भूगत रही है इसलिए भाईयो अपने बच्चों को अच्छे से अच्छा इस परकाशे हैं रामलाल मान संव रामचंद पानना बूप सिंग मान और पेमा पानना सुल्तान सिंग मान और उसका पिताजी पंडत रामलाल बार्द्वाज गिर्वर सिंग जाट और मुस्ताग एमंद रांगड इसके तरीक जो नी इसी कारण से जो नी असंद के रहमत राजपूत को और असंद के रांजीत जाट को दिसम्बर ठारा स्थाउन के अंदर फांसी दी गई थी आमेज़ोनी सजीदों को याद रखना चाहिए लोगों ने बड़ी कुर्बानी के साथ आजादी प्राप्त की है वाई यो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो करपया चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर देना जैए हिंद